हेलो फ्रेंड्स, आज मैं ऐसे ही अपनी भावनाओं को शेयर कर रही हूँ। कहीं ना कहीं मुझे लगा है जैसे लाल सिंह चड्ढा आमिर खान की फ़िल्म को बायकॉट किया गया है। समवेयर आई फीलिंग कि चारों ओर से जैसे ना बॉलीवुड को सुशांत सिंह की भी हाय लगी है। और कुछ दिनों पहले राकेश शर्मा जी ने एक वीडियो बनाया था जिसमें उन्होंने बताया था कि आने वाले समय में जो है बॉलीवुड को सबक मिलेगा, जो उन्होंने मतलब सुशांत सिंह के साथ किया है, उसको जैसे बैकवर्ड किया गया था, कहीं भी उसको इम्पोर्टेंस नहीं दिया जाता था। हर जगह होता है दोस्तों, हर जगह होता है। आ, मैं जहाँ एक होटल में जॉब करती थी, मुझे वहाँ पे महसूस हुआ कि जो भी होता है, बट जब इंसान का स्टेटस बड़ा होता है, जो मैं जो थी अच्छे घर से थी, बट क्योंकि मेरे ऊपर टाइम गलत था, सबने मेरा त्याग कर दिया था, तो इसीलिए मैंने उस चीज़ को फेस किया। और जानबूझकर ट्विन फ्लेम्स की लाइफ में ऐसे सिचुएशंस डाली जाती है, उनको इम्पैक्ट बनाया जाता है और उनको हर उस चीज़ से गुजारा जाता है जिसके लिए उनका जन्म होता है, मतलब जिन जिसके ऊपर उनको काम करना है, जहाँ उनको अपनी एनर्जी डालनी है, तो वो सबक पहले उनको खुद को दिया जाता है कि देखो क्या हो रहा है लेडीज़ के साथ। तो इसके ऊपर तो अभी तो मेरी ज़बान ओपन नहीं हुई है, बट uh, मैंने ये देखा है दोस्तों कि कैसे एक पावरफुल इंसान जो है कमज़ोर इंसान को किस तरह से डोमिनेट करता है, जबकि वो गलत नहीं होता है। कमज़ोर इंसान भी जो है कभी गलत नहीं होता है, बट जब पावर हाथ में आती है तो कमज़ोर इंसान को डोमिनेट किया जाता है। फिर वो वाइफ हो, गर्लफ्रेंड हो, जो भी हो, आपकी नौकर हो। आ, बहुत एक बात दिल में चुभती है मेरे, जो शायद इस वीडियो में शेयर करना ठीक नहीं है, क्योंकि मैं खुद ही कंफर्टेबल नहीं हूँ वो चीज़ शेयर करने के लिए। बट लेडीज़ को अच्छे अच्छे लोग, मतलब जिनको जैसे कहा जाता है कि बाबा इस जगह लेडीज़ को रिस्पेक्ट मिलती है अगर वो यहाँ पे काम करती है तो यहाँ पे कुछ गलत नहीं होता, ऐसा सुनने को मिलता है। बट बहुत जगह पे जैसे होता है ना, जहाँ मधु होती है मक्खियाँ आ जाती है, तो लेडीज़ को एक मधु की तरह यूज़ किया जाता है कि आसपास मक्खियाँ बनी रहे। तो ये भी एक एक्सपीरियंस मैंने लिया, जो कि अभी भी मेरा मन नहीं है कि मैं उस चीज़ को खुल के शेयर करूँ। तो लाल सिंह चड्ढा की जो फिल्म आमिर खान की, कहीं ना कहीं लगता है कि तो हाँ ये सुशांत सिंह का भी है बॉलीवुड के ऊपर, बट लेडी लक जो उसने मतलब पहली वाइफ को छोड़ा, फिर दूसरी की, फिर दूसरे को भी छोड़ा, जैसे जो है अब पूरी कायनात उसके दुश्मन बन गई है, ऐसा लग रहा है। क्योंकि देखो, एक वाइफ को तो उसने छोड़ा, दूसरी को भी छोड़ा। मतलब मुझे बताइए कि अच्छा नहीं लग रहा शेयर करने को, बट मेरी एक जो फ्रेंड है उनके जो, जिनको वो डीएम समझती है, ओके, तो उन, उन्होंने भी जो है अच्छी खासी एज है उनकी, मतलब 25 साल छोटी लड़की को उन्होंने सेलेक्ट किया शादी के लिए, जो कि एकदम गरीब घर से थे। तो ज़ाहिर सी बात है, मुझे बताइए पाँच दस सालों में अगर इसका कुछ हो जाता है तो वो तो लड़की मस्त, वो तो एक आध बच्चा हो गया ठीक है, नहीं भी हुआ तो उसको तो पूरी प्रॉपर्टी मिल जाती है। फिर क्या वो इस बुढ़े इंसान के लिए आँसू बहाएगी जिस, जि, पैसा ही देख के जिसने शादी की है? मुझे बताइए, जिसने सिर्फ पैसे को देख के ही एक बुढ़े के साथ शादी की है, क्या वो उस इंसान के लिए आँसू बहाएगी? तो अभी जो इंसान अच्छे खासे बीवियों को दो तीन बच्चे पैदा करके छोड़ रहा है, तो मुझे बताइए इसको कोई यंग मिलेगी भी और कुछ साल में ये मर गया तो क्या वो उसके लिए रोएगी? रोएगी। उसने भी दो तीन को छोड़ा है, ये भी दो तीन को छोड़ सकती है, कर सकती है। मतलब आप ट्रू लव को इम्पोर्टेंस नहीं दे रहे हो, आप सिर्फ देख रहे हो कि किसकी एज क्या है, कौन कितना खूबसूरत है, पैसे वाला है, थ्री डी के स्वार्थ देख रहे हो। मतलब आत्मा का कहाँ समाधान होगा? और ये सबसे बड़ी सच्चाई है दोस्तों कि शरीर यहीं पे रह जाता है, लेकिन आत्मा सब कुछ देखती है, फील करती है। ये कब समझ सकते हैं? एम्पैथ समझ सकते हैं। आज मुझसे मुझसे हर एक आत्मा कांटेक्ट करती है, हर एक आत्मा अपनी भावना बताती है। आज मैं मैं क्या बताऊं, मतलब मैं इसके ऊपर हज़ारों बुक्स लिख सकती हूँ कि किस तरह से आत्माएँ मुझसे कांटेक्ट करती है, अपना सुख दुख बताती है। तभी मैंने जाना, तभी ये फैक्ट मैंने जाना कि जो आप बोलते हो ना कि ये कम एज में गया होगा तो ज़रूर इसकी आत्मा भटक रही होगी, और ये ज़्यादा एज में गया होगा तो इनको मुक्ति मिल चुकी होती, मुक्ति मिल गई होगी, ये इस दिन गया है, बोलते हैं ना दिन वार दिन देख के, तो ज़रूर ये जो है स्वर्ग में पहुंच गया होगा। नहीं दोस्तों, जो स्वभाव आप लेके जाते हो, जो काइंडनेस आपके अंदर होती है, जो दयालु आप होते हो, मरने के बाद भी आप वही होते हो। आप मरने के बाद बदल नहीं जाओगे। अगर आपकी कम एज में मृत्यु होती है, इसका मतलब ये नहीं कि आप भटकने लग जाओगे, क्योंकि आत्मा तो कई जन्म ले चुकी है। तो सोचिए कि कई जन्मों में कभी वो जल्दी मरी होगी, कभी वो देर से मरी होगी।
तो क्या वो भटकती रहेगी? नहीं दोस्तों, वो अपने स्वभाव के हिसाब से कुछ आत्माएँ जानबूझकर अपने स्वार्थ के लिए जन्म नहीं लेती जल्दी, बदला लेने की नियत रखती है। जो एक शांत पूर्ण आत्माएँ होती है मतलब दयालु, माफ़ करने वाली तो वो जो है माफ़ कर देती है। वो सिर्फ़ अपने प्यार के लिए, परिवार के सदस्यों के प्यार के लिए वो उनके पास हमेशा मतलब रहती है। तो हम ये सोचते हैं कि ये कम एज में गई, ये भटक रही है। नहीं, आप साठ की एज में जाओ, अस्सी की एज में जाओ, फिर भी वो आत्मा पलट पलट के अपने जो है परिवार की ओर आती है। तो इसीलिए अगर आप समझते हो कि कोई कम एज में गया है तो उसकी आत्मा भटकती रहती है तो ये गलत है। तो इसके बारे में अगर कोई बात कर सकता है तो हाँ हमारे इम्पैथ्स जो है, वो बहुत डिटेल सबको बता सकते हैं। उनको भगवान उनको सारी नॉलेज देता है। तो लेडी लक सचमुच होता है, ऐसा लग रहा है, लग रहा नहीं होता है। तो इसीलिए लक्ष्मी जो है हमेशा औरत को कहा जाता है, घर की लक्ष्मी या लक्ष्मी पहली बेटी लक्ष्मी पैदा हुई या कुछ भी हो तो उनको लक्ष्मी इसीलिए कहा जाता है क्योंकि वो लक लेके आती है। सेम इसी तरह से डिवाइन मैस्कुलाइन की लाइफ में जो है, जब डिवाइन फेमिनाइन आती है तो वो भी बहुत ढेर सारा जो है लक लेकर आती है। और जैसे ही देखो वो चली जाती है, चली जाती है ना तो उसका लक भी वो साथ में लेके चली जाती है। तो जब तक उसकी अवेकनिंग नहीं होती, उसको रियलाइज़ नहीं होता कि हाँ भाई she is something वो कुछ बोल रही है ना, वो सच बोल रही है, तब तक देखिए डिवाइन मैस्कुलाइन की बैंड बजी हुई रहती है। मुझे याद है कि <laughs> मार्च 2020 से जो आ, मेरे डीएम की बैंड बजी हुई थी तो जब राकेश शर्मा जी ने कहा कि नवंबर में जो है अवेकनिंग हो रही है जो भी है तो हाँ उस टाइम पे मुझे वो ड्रीम में भी साइन नज़र आते थे पिंक crystal वगैरह तो मैं समझ गई थी कि मेरे डीएम के अंदर जो है फीलिंग्स जागृत होना शुरू हो चुके हैं। तो उसके बाद मतलब उनकी अवेकनिंग के बाद ही उनका करियर फिर लाइन पे लगा। नहीं तो मार्च 2020 से लेकर नवंबर 21 तक जो है वो फंसे हुए थे। तो ये होता है लेडी लक। मैं ना ओवर कॉन्फिडेंस नहीं हूँ बट भगवान ने मुझे बहुत ऐसे साइन दिए हैं जिसकी वजह से हाँ ये कॉन्फिडेंस मेरे अंदर आया है। शायद इससे पहले जीवन में मुझे इतना अशुभ समझा गया कि मैं कभी भी इस तरह खुलकर खुद के लिए अच्छा ना बोल पाती या खुद को गॉडेस लक्ष्मी से कनेक्ट ना कर पाते। बट हाँ गॉड ने मेरे इस तरह से अवेकनिंग करवाई है, इस तरह से रियलाइजेशन करवाया है कि तुम्हें कहीं भी खुद को कम नहीं समझना चाहिए या तुम कम कम हो ही नहीं। ओके और एक साइन बताती हूँ। <laughs> देखो, मार्च 2020 में टावर मूवमेंट आया था हमारी लाइफ में। उसी समय लॉकडाउन हुआ था। जून आई थिंक दो जून को मैं शिरडी छोड़ के चली गई थी। उसके बाद जो बीच बीच में जो साई मंदिर खुले, उद्धव ठाकरे जी ने जो है परमिशन ही नहीं दी मंदिर खुलने की। तो तिरुपति शुरू हो गए, सब शुरू हो गए, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ़ महाराष्ट्र में मंदिर नहीं खुले। तो ये <laughs> ये जानबूझ के करवाया था साई बाबा जी ने। और बीच बीच में जो खुले थोड़ा बहुत दिवाली को वगैरह, उस मैं बताती हूँ कि जब मार्च 2020 को दिवाली को मंदिर खुले ना, मार्च मतलब 2020 में, उस नाइट को भी जब लक्ष्मी पूजन था, उस नाइट को भी मुझे एक ड्रीम आया था कि डीएम मुझे पैसे मांगने आया है और मैं जो हूँ डीएम को पैसे दे रही हूँ और उसको बोल रही हूँ कि ये कम है मतलब ज़्यादा नहीं है, पैसे कम है। तो वो बोलेगा, वो मुझ, उसने बोला कि चलेगा, कोई बात नहीं मतलब और वो चला गया। मतलब ऐसा ही हुआ ना कि लॉकडाउन के बाद भी जो लोग हैं डरने लगे शिरडी में जाने से, कोरोना की वजह से, और छः सात बजे ही सारी दुकानें जो है बंद कर दी जाती थी। तो इसी वजह से कम पैसे जो है कमाए गए वहाँ के लोगों के थ्रू। तो ये भी साइन है। और छाती ठोक के मतलब बिल्कुल मतलब क्या बोलते कॉन्फिडेंस के साथ मैं बोलती हूँ कि जितनी अवेकनिंग भगवान ने मेरी कराई है उसके बेस पे बोलती हूँ कि क्योंकि जो ड्रीम्स मुझे दिखाए गए कि जैसे आ, मैं सूखी नदी में मतलब मैं, मैंने ड्रीम में देखा कि नदी में जो है शिव मंदिर है, शिव का मंदिर है, सूखी सूखी हुई नदी है, उसके अंदर शिव का बड़ा मंदिर है। और जैसे ही मैंने कदम वहाँ रखने की सोची, मेरे मेरी नज़र ही पड़ी उस नदी पे, सूखी सूखी हुई नदी पे, जहाँ कंकर ही कंकर थे, रेत ही रेत थी। तो मैंने देखा कि आ, मेरे कदम रखने से पहले पूरी नदी पानी से भर गई, शिवलिंग पानी में एकदम डूब गया, नंदी तैरने लगे, जो पत्थर के बड़े बड़े शिवलिंग थे, नंदी थे, वो तैरने लगे। और जो है मेरे कदम रखने से पहले ही वहाँ पे कछुआ जो है आया और बाद में मैंने उसके ऊपर कछुआ रखा। तो आप मुझे बताइए ऐसे साइन गॉड मुझे क्यों दे रहा है? और बार बार जो है हाथ में कलश दिखाया गया, जिसमें पानी और चावल रहते हैं। मैं घूम रही हूँ, मस्त वो जो कलश से है चारों ओर पानी बिखेर रही हूँ। बड़े बड़े कलश है कभी कभी वो भी मैं गिरा रही हूँ अपने पैरों से या पता नहीं हाथों से, और चारों तरफ़ पानी और चावल कर रही हूँ। लॉकडाउन में जो एक दरिद्रता आई भारत में तो उसी समय मैं बताती हूँ। इंडिया में आई, पूरे दुनिया में आई। तो मैंने देखा कि एक कलश मेरे हाथों में कोई राक्षस जो है, वो मेरे कलश छीनने की कोशिश कर रहा है। वो भी पकड़े हुए हैं, मैं भी पकड़े हुए हूँ। तो मैंने फाइनल में क्या कर दिया कि मुझे लगा कि शायद इसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा है और मैं कंट्रोल नहीं कर पाऊँगी। तो उसके हाथ में देने से अच्छा है, मैंने कलश को जो है ज़मीन पे पटक दिया और चावल और पानी जो है पूरा नीचे गिरा दिया, लेकिन उसको नहीं दिया। तो समटाइम्स मुझे वो ड्रीम जब आया, उसके दो तीन महीने बाद ही मार्च में वो लॉकडाउन हुआ और बहुत लोगों को प्रॉब्लम उसमें सहनी पड़ी। तो उस, ऐसा लगता है उस फाइटिंग वो टाइम था फाइटिंग के बीच का, जब थोड़ी दरिद्रता जो है बहुत सारे लोगों को सहनी पड़ी। ऐसा लग रहा था राक्षस और <laughs> गॉडेस लक्ष्मी की फाइट शुरू है, कलश छीन रहा है कोई। और जितने भी साइन दिए गए, इवन मैं साई मंदिर में खड़ी हूँ और मैंने देखा कि मैं खड़ी हूँ, मेरे पैर के नीचे जो ज़िंदा कछुआ है और पूरे के पूरे फ्रूट्स के मतलब समाधि के पास जो है बहुत सारे डब्बों में फ्रूट्स ही फ्रूट्स रखे हैं। मतलब तुम, तुम्हारे कदम जहाँ पे है वहाँ पे कछुआ है, मतलब लक्ष्मी है और फ्रूट्स है, मतलब फ़ायदे है एकदम। फ्रूट्स कब मिलता है? पूरी मशक्क़त करने के बाद, पेड़ लगाओ, पानी डालो, उसको संभालो, लास्ट में मिलता है फ्रूट, मतलब तुम्हारे कदम है तो फ्रूट है, ओके। वो भी एक ड्रीम दिखाया गया है, उसमें गंदा नहीं लगा मुझे, जिसमें दिखाया गया कि एक जैसे संडास का पानी होता है ना, वैसे ही बहुत बड़ा नाला है और मंदिर में ही, साई मंदिर में ही, आँगन में साई मंदिर के, और उसमें जो है पीला पानी दिख रहा है संडास जैसा, और छोटी सी बच्ची उसमें गिर गई है, बट वो गंदा नहीं लग रहा था, ओके, क्योंकि वो ड्रीम का मीनिंग अलग था। मैंने उसमें छलांग लगाई, जैसे ही वो लड़की गिरी, मैंने मतलब वो गहरा था बहुत, मैंने उसमें छलांग लगाई, उस बच्ची को बाहर निकाला और मैं जो हूँ उसको हॉस्पिटल भाग के ले जा रही हूँ हॉस्पिटल। और इतने में शिरडी के लोग आए और उन्होंने जो है उस बच्ची को मेरे हाथ से छीन लिया। मतलब साईं बाबा मुझे कहीं ना कहीं ये भी बता रहे हैं कि तुमने डूबी हुई लक्ष्मी को बाहर निकाला। अब मुझे पता है ये तो मेरा जो ये वीडियो है ना पूरी दुनिया के लोग देखेंगे, बट ये कॉन्फिडेंस आया कहाँ से? I know कुछ लोग जिनको समझ ही नहीं उस चीज़ की, जिनको अवेकनिंग पता ही नहीं है, विश्वास ही नहीं उस चीज़ के लिए, वो तो ज़रूर हंसेंगे इस चीज़ पे ओके और या कुछ लोग ऐसा बोलेंगे कि अगर ये गॉड इज़ लक्ष्मी है तो इसके पास पैसे क्यों नहीं है? ओके ये भी बोल सकते हैं। तो मुझे, मेरे पास इन सवालों के सीरियसली कोई जवाब नहीं है ओके और लेकिन जितनी अवेकनिंग मेरी करवाई गई, जितना बताया गया है, उसके बेस पे बता रही हूँ कि जब मैं शिरडी छोड़ के चली गई, तब तक शिरडी में दरिद्रता थी ओके थर्टी फ़र्स्ट को thirty first twenty one okay ये ट्वेंटी टू चल रहा है। मैंने शिरडी में कदम रखा। क्यों रखा? जब दूसरी लहर आने वाली थी महाराष्ट्र में जो है आई थिंक तीसरी एमाक्रॉन क्या बोलते हैं यार? आ, वो जो लहर आने वाली थी कोरोना की तो मुझे ऐसा लगा कि मैंने ट्वेंटी ट्वेंटी में शिरडी छोड़ा और क्योंकि टावर मोमेंट हुआ था डार्क नाइट ऑफ़ सोल चल रहा था सोल शॉक लगा था जैसे ज़िंदा ही नहीं है मानो बदनामी की गई थी मेरे कार्मिक के थ्रू और उधर जो डीएम की कार्मिक थी वो भी बदनामी कर रही थी। मैं तो ये भी देखा कि मैं जहाँ जॉब कर रही हूँ वहाँ ड्रीम में देखा मैंने कि वहाँ डीएम की जो कार्मिक है वहाँ पे जाके भी बदनामी कर रही है ऐसा कुछ। तो मुझे समझ में आया कि क्या क्या कर सकती है। तो और तब मैंने शिरडी छोड़ी तो जो शिरडी लॉस्ट में थी वो फिर बनी 2020 में ही ओके जनवरी 2020 में से वो फिर कभी उसको पीछे मुड़ के देखने की ज़रूरत नहीं पड़ी। मेरे कदम थर्टी फ़र्स्ट को पड़े, मैं बताती हूँ कि अगर ये कहानी ट्विन फ्लेम की झूठी है तो भाई डिवाइन फेमिनाइन के चले जाने के बाद नुकसान और उसके कदम रखने के बाद फ़ायदे, ये कैसे हो सकता है मुझे बताओ। और एक बात बताऊँ, इतना आसान नहीं है ओके जो थर्ड पार्टी थी <laughs> मेरे डीएम की, जब मैंने ट्विन फ्लेम्स के वीडियो फेसबुक पे शेयर किए थे ना तो उसने वो इमेज लगाई थी अपने व्हाट्सएप पे, आप पैसे बना लो, रिश्ते लोग अपने आप बना लेंगे। मुझे बताओ कि खुद ये जो बोलने वाली है, इसने खुद कबूल किया था ओके आ, क्या कि इसने कहा था कि जब मैं घर देखने आई थी ओके जब मैं घर देखने आई थी किराए के लिए तो मैंने उनसे पूछा था कि क्या यह घर आपका है? तो उन्होंने कहा नहीं ये हमारा घर नहीं है। तो मैंने उनसे कहा आप ही इस घर के ओनर लगते हो मालिक लगते हो। तो डीएम की थर्ड पार्टी को मैंने ऐसा कहा। और मैं आई थिंक मार्च उन्नीस था या बीस मार्च अठारह उन्नीस बीस मार्च अठारह ओके टू थाउज़ेंड एटीन को मैं उस घर में गई। आई थिंक मार्च महीने में ही गई।
एक वीडियो बना था जो मैंने सेंड किया थर्ड पार्टी को, क्योंकि उसने ऐसा बोला, इसलिए मैंने उसको वो थर्ड सेंड किया। क्या होता है जब डिवाइन फेमिनाइन का जन्म होता है, वो एक वीडियो था, वो मैंने उसको सेंड किया। उसमें बताया गया था कि जब भी डिवाइन फेमिनाइन कहीं पे कदम रखती है या जन्म लेती है तो सडन से उस घर में जो है ग्रोथ आती है। तो ये कई बार हो चुका था। <laughs> तो लेकिन डीएम के घर में जब मैं गई तो वो ऑलरेडी उसकी ग्रोथ चल रही थी, बट मेरे जाने के बाद ज़्यादा हुई। ओके, तो तो उसने कहा, मतलब ऐसे ही हाँ चल रहा था। तो मैंने उससे कहा था कि आपने मुझे कभी अशुभ नहीं समझा, तो उसने मुझे खुद कहा था कि आपने मुझे ओनर बोला और उसी टाइम हमारा घर बन गया, क्योंकि बहुत सालों से जो है हम घर खरीदने वाले थे लेकिन हो नहीं पा रहा था। आपने बोला और हो गया। तो जो वीडियो था उसमें भी बताया था कि डिवाइन फेमिनाइन का बर्थ, मतलब जिस महीने में जन्म होता है उसका, उस महीने में फ़ायदा हो सकता है उस घर के इंसान को। तो सेम मुझे याद है उसी वक्त वो घर खरीदा गया था, उसके पेपर्स वगैरह डीलिंग वगैरह फरवरी तक हुए थे। बाद में मैं हम जो है फरवरी से उनको रेंट देने लगे थे। ओके, तो ये होता है भाई लेडी लक।